तो आज का वीडियो हमारा इस टेचिंग में आज का हमारा टॉपिक है कि सिंगल चोली कट की कटिंग किस तरह से करते हैं बीना ना पे इसका हम लोग सब जगह अलग अलग नाम है इसका नाम है जहाज कोई बोलता है कोई पैनल बोलते हैं अच्छा ठीक है ये चोली का गुलाई ले ले लेंगे और सामने का गला जितना है उसको नाप को देखते हैं ये लाउज का सामना चोली का जितना साइज है लगपक पौने चार पौने चार है तो हाफ इंच छोड़ेंगे पौने चार का हाफ इंच सवाचार हो गया ये एक्सचा दर भागाना पड़ता है और चोली का साइज है कौने पांच पांच है ये ना पांच है तो धाई जलू छोड़ते हैं धाई से सवादो तो पांच दूस साथ सवा साथ लगपक सवादो छोड़ेंगे तो इसका गुलाई अभी यहां पे आए अब हम चोली कट की कटिंग करेंगे और कटिंग करते समय हमें ध्यान रखना है कि हम कि इसकी कटिंग को एकदम अच्छे से कट करें इक्स्ट्रा वाले कपड़े को एकदम हमें अराम से कट करना है अब हम इंची टेप से ना पेंगे तो इसकी लंबाई साड़े चार है साइड पट्टी को रखके हम देखेंगे कि इसकी गोलाई परफेक्ट बैठी है या नहीं बैठी है तो यह परफेक्ट नहीं है इसमें थोड़ी सी कटिंग और होगी उससे पहले हम चोली कट की गोलाई को ना पेंगे तो वह आठ है और एक्स्ट्रा वाले कपड़े को हमने निकाल दिया है और देखें साइड पट्टी को हम रखके इसकी गोलाई को सेट कर रहे हैं तो यह एकदम परफेक्ट है अब आपने देखा आज की वीडियो में बिना कैलकुलेशन के चोली कट की कटिंग को हमने बताया है और देखें इस तरह से टेकन पड़ती है इसे बीच से फोल्ड करके एक्स्ट्रा वाले भाग को हमने कट कर लिया है और 1.5 इंची पर हम निशान लगाएंगे टेकन के लिए इसमें दो साइड टेकन पड़ती है एक साइड का टेकन यह हमारा है और दूसरे साइड मैं बताऊंगी देखें इस तरह से यह टेकन पड़ेगी कट लगा देंगे और दूसरा साइड देखें इस जगा तो आपने देखा चोली कट ब्लाउज की जो सिंगल चोली होती है उसकी कटिंग बिना नाप के इस तरह से आप घर में बहुत ही आसाने से कट कर सकते हो तो फ्रेंट आपने देखा आज हमने बिना नाप जोखे और बिना सिलाइस सीखें सिंगल चोली कट की कटिंग को किस तरह से किया है तो फ्रेंट मैं उमीद करऊंगी कि एई वीडियो आपको पसंद आये हो पसंद आये तो लाइक, सस्क्राइब, सेर कर ना भूले मिलते है मसीन की और शीचिंग की एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए थांक्यू